हेलो दोस्तों आप सब्भी का इंडियन करेशीपीड जेनर पर हार्दिक स्वागत है आज हम एक उपय के इस बड़े सिक्के के बारे में चर्चा करेंगे यह शिक्का गुनी सो बासट में जारी हुआ था यदि आप कलेक्शन ही करना चाहते हो तो आपको गुनी सो बासट के इस शिक्के के बारे में जानकारी प्राद करना चाहिए और यह शिक्का ही आप अपने कलेक्शन में जरूर रखें यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों आज हम गुनी सो बासट में जारी इस एक रुपय के शिक्के के बारे मे जर्चा करेंगे. और इसका कोपर और निकलदातुशे बनावा है और, इसका वजन दस ग्राम है, और व्यास इटाइस मेम है। येी कुल्गता मिन्ट में जारी हुआ था आपको ऐसे सिखे यदि कहीं दिखते हैं तो आपको अपने क्लेकशन में जरूर रखने चाहिए शजिए क्या वहाँ लD कम मात्रा में बने थी यदि आप इस सिखे को अपने क्लेकशन में रखते हैं तो आने वाले समय में आपके लिए बहुत ही फाइदे मन्द होगा अब इस अंतिम दोर में इस सिखेगी मार्केट वेल्यू के बारे में चर्चा करेंगे इस 1922 के सिखेगी मार्केट वेल्यू 50 रुपे से लेकर 100 रुपे तक है यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों जै हिंद जै भारत